और ये जो पीले वाले चचा हैं, ये पिछले चुनाव में लाल पीले हुए थे। इस चुनाव में नाम तो केवल बहाना है, हकीकत तो योगी के पास जाना है। इनका पार्टी बदलने का इतिहास पुराना रहा है, पहले भाजपा में, फिर सपा में, फिर भाजपा की ओर आगे बढ़ रहे हैं उसी विचार पर।
देखिए,
हम एक मकान बनाते हैं, उसमें अपने बाप दादा का नाम शारदा भवन, फलाना भवन लिखते हैं तो जैसे कि मान लीजिए कला के चित्र पर अगर किसी मुगल शासक का पृष्ठ पे बना दीजिए तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो गाजीपुर लाहौरी Kashi था, इसके पहले गांधी रा, राजा गांधी के नाम पर गांधीपुर कहा जाता था।
ये मांग Om Prakash Rajbhar की जायज़ है या नाजायज़?
नाजायज है। काम उस पर ये होना चाहिए कि ये गाजीपुर कितना विकसित हो, कोई काम करे उस पर नहीं जाना है।
नमस्कार, UP Tak में आपका स्वागत है। आज UP Tak का कारवां गाजीपुर में है। हम आज गाजीपुर के सिटी रेलवे स्टेशन पर खड़े हैं। आप ऊपर बोर्ड देखें। इस बोर्ड को दिखाने का मतलब कुछ इस तरह है कि ये एक मामला है। Om Prakash Rajbhar ने गाजीपुर जिले का नाम बदलकर विश्वामित्र के नाम से करने का एक पत्र मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को दिया है। हम यहाँ लोगों से बात करेंगे और ये जानेंगे कि जो Om Prakash Rajbhar ने एक पत्र मुख्यमंत्री को लिखा है, वो पत्र से ये लोग कितने सहमत हैं, गाजीपुर का नाम बदलना चाहिए, ये उचित है या अनुचित, ये जनता बताएगी। सर आपका क्या?
मेरा नाम अजय श्रीवास्तव है।
अजय जी, गाजीपुर का नाम बदलने की एक बार फिर से आ, सामने आई है, तो आपको क्या लगता है ये कितना सही है कितना गलत है?
ये तो प्योर राजनीतिक प्रोपेगेंडा है। विकास की बात करनी चाहिए। अगर गाजीपुर का नाम बदल के कुछ और रख दिया जाए और उससे गाजीपुर के नौजवानों को नौकरी मिल जाए, गा, गाजीपुर का रोज बेरोजगारी दूर हो जाए तो अच्छा है। या कोई सांस्कृतिक विकास हो या किसी मायने में अगर इस नाम बदलने से विकास हो तो बहुत अच्छा है। मेरे ख्याल से जैसा था वैसा रहना चाहिए। किसी और रोजगार की व्यवस्था होना चाहिए। कुछ गाजीपुर में खेल कूद की व्यवस्था बढ़ानी चाहिए और यहाँ पे उद्योग धंधे लगाने चाहिए। जो बंद उद्योग धंधे वो लगाने चाहिए। नाम बदलने से क्या होगा? नाम बदलने से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
पौराणिक महत्व विश्वामित्र से जुड़ा हुआ है। यहाँ की लोगों बताते हैं कि यहाँ का जो ऐतिहासिक महत्व विश्वामित्र से जुड़ा हुआ है, तो क्या उनके नाम से अगर जनपद को किया जाए तो इसमें क्या दिक्कत होगी?
इस कोई नाम से बोले, जो एक चीज़ चली आ रही है, एक व्यवस्था चली आ रही है, उसको बदलने की क्या ज़रूरत है? उससे क्या फ़ायदा होगा? कुछ इससे फ़ायदा होने वाला है?
आ, आपका क्या नाम है?
अखिलेश राय।
अखिलेश जी, आज के जो मुख्यमंत्री जी को पत्र Om Prakash Rajbhar ने भेजा है नाम बदलने के लिए गाजीपुर का, उससे आप कितने सहमत हैं?
हम उसे पूरी तरह सहमत हैं। इसलिए कि विश्वामित्र के नाम से गाजीपुर ज़िले का नाम हो न, इसके पहले भी अगर किसी ऋषि और महर्षि के नाम से अगर दिमाग में बात आती है तो गाजीपुर में उससे भी बड़े बड़े कई ऋषियों की जन्मभूमि रही है, तो एक इस पर ही भी बातचीत चलाई जाए। जमदग्नि ऋषि के नाम पर जमानिया है, श्रवण कुमार अपने माँ बाप को लेकर के दशरथ जी को आ रहे थे, अरे माँ बाप को लेकर आ रहे थे और दशरथ ने यहाँ शिकार कर दिया, तो दशरथ के नाम पर जिला बनाया जाए। पुरुषोत्तम मर्यादा राम के पिता हैं, जिसके नाम पर पूरी भाजपा घूम रही है आगे पीछे, कि श्रवण कुमार के ही नाम पर बना दिया जाए। इसका कोई मतलब नहीं है। मतलब यह है कि गाजीपुर क्या बुरा नाम है भाई, शब्द बुरा नहीं होते हैं, भाषा बुरी नहीं होती है। गाजीपुर उर्दू का शब्द है कि हिंदी का शब्द है, इस पर बहस चलेगी। कल वो कहेंगे कि सुहेल देव हमारे राजा थे, उनके नाम पर उत्तर प्रदेश का नाम बना दिया जाए।
आपको क्या लगता है गाजीपुर का नाम गाजीपुर रहना चाहिए?
एकदम जो नाम है वो रहना चाहिए। अजय भाई जो कहे कि उस नाम के साथ बुनियादी ज़रूरतें पूरा करनी चाहिए।
बुनियादी ज़रूरतें पूरा करना चाहिए, ना कि नाम में क्या रखा है, इन लोगों का ऐसा कहना है। आपका क्या नाम है?
रविकांत राय, सदस्य उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी।
अच्छा, आप कांग्रेस पार्टी से हैं। देखिए, आप रविकांत जी काफ़ी वरिष्ठ हैं, कांग्रेस इधर आए, लाइट में आए। रविकांत जी, ओम प्रकाश राजभर ने एक पत्र लिखा है मुख्यमंत्री को, जो आपने सुना, तो आप कितने सहमत हैं गाजीपुर का नाम?
बिल्कुल नहीं सहमत हैं, क्योंकि आज जिला का नाम बदलने से काम चलने वाला नहीं है। आज सबसे बड़ी बात है कि नौजवानों को रोज़गार की बात होनी चाहिए, यहाँ उद्योग की बात होनी चाहिए। गाजीपुर में ये शहीदों की धरती है। ये गाजीपुर की स्थापना 1818 में हुई है और गाजीपुर जिला जब बना 1818 में तो वाराणसी का जिला, चंदौली या जो नया जिला बना है, बलिया का हिस्सा, आजमगढ़ का हिस्सा, मऊ का हिस्सा, पूरा बलिया इसमें समाहित था।
बढ़िया पूरा था इसमें।
ये गाजीपुर एक ऐतिहासिक धरती, जो नामकरण की बात है, आज क्यों नहीं इसके बारे में सोचा जा रहा है नेताओं के द्वारा कि इस गाजीपुर को रोजगार के मामलों में, उद्योग के मामलों में और जो भी डेवलप की बातें हैं इसमें आगे
पौराणिक उन्होंने ये लिखा है कि महर्षि विश्वामित्र के ऐतिहासिक महत्व से ये जुड़ा हुआ जिला है, उसके नाम से ये जिला हो जाना चाहिए।
हम हम रोजगार से जोड़ना चाहते हैं, हम उद्योग से गाजीपुर को जोड़ना चाहते हैं कि कम से कम नौजवानों को रोजगार मिले, उद्योग मिले। इसके बारे में जनप्रतिनिधि क्यों नहीं सोचते हैं? केवल नामकरण बदल देने से कुछ मिलने वाला है? नाम बदल दिया जाए और इससे बेरोजगारी दूर हो जाएगी, इससे तो कुछ होने वाला नहीं है। आप क्यों नहीं जनप्रतिनिधियों को, मेरा एक सुझाव है कि नाम, जिले का नाम बदलने से अच्छा है कि इस गाजीपुर में उद्योग, रोजगार, इसकी बात करके और लाने की कोशिश करें ताकि कम से कम गाजीपुर का उत्तर प्रदेश में एक नाम हो सके।
रविकांत जी का कहना है कि नाम में क्या रखा है, इसको उद्योग धंधों से जोड़ना चाहिए। हम इस बात इस कुछ लोग हमारे साथ खड़े हैं। क्या नाम है
मेरा नाम कुशवाहा विश्व प्रकाश अकेला है।
आपका? विश्व प्रकाश जी, आपने सुना कुछ लोग कह रहे थे कि नाम में क्या रखा है बदलने में, तो Om Prakash Rajbhar जी ने जो कवायद की है उससे आप कितने सहमत हैं? क्या गाजीपुर का नाम महर्षि विश्वामित्र के नाम पर होना चाहिए?
देखिए, मैं यही उन लोगों की बात सुनकर रुक गया। सबसे पहले तो आपने जिस विषय पर पूछा उस विषय पर मैं अपनी बात को रख दूं। माननीय Om Prakash Rajbhar जी, जो भारतीय जनता पार्टी जिस संस्कृति में चलती है, उनको कहीं जगह नहीं मिल रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के संस्कृति में चलने का प्रयास कर रहे हैं, यह अच्छा विषय है उनका। मैं यह नहीं कहूँगा क्या रख दिया जाए। महर्षि विश्वामित्र जी भी अभी मेडिकल कॉलेज उन्हीं के नाम से स्थापित हुआ है, वो भी हम लोग के ऋषि मुनि थे, महान पुरुष थे। और दूसरा विषय, अभी रोजगार व्यवसाय के लोग ऐसे बात कर रहे थे, प्रतिनिधियों की बात कर रहे थे। 2014 से लेकर के 19 तक हमारे माननीय मनोज सिन्हा जी यहाँ के सांसद रहे। जिस स्थान पर आप खड़े हैं, लगभग लगभग 2009 में हम लोग गाजीपुर में पीजी कॉलेज में पढ़ना आना जाना शुरू हुआ, तो ट्रेन से भी कभी-कभी आना जाना होता था। मैं बता दूं, जो भीड़ आपको दिख रही है, एक परसेंट भी इसकी भीड़ Ghazipur रेलवे स्टेशन पर नहीं दिखती थी, क्योंकि इतने शाम को न एक इतनी बड़ी बड़ी लाइटें तो छोड़िए, एक छोटा बल्ब भी नहीं जलता था। दूसरा विषय ये है कि हम लोग के साथ हम सबकी बहनें भी पढ़ने आती थी, और कोई ग्रामीण क्षेत्र का व्यक्ति अपने बहन या अपने माताजी या अपने परिवार के किसी महिला को लेकर गाजीपुर आता था।
नहीं, नाम की बात हम लोग कर रहे थे।
मैंने जिस विषय पर बोल रहे थे उस विषय पर मैं थोड़ी सी नाम देखिए, शासन का विषय है, नाम गाजीपुर तो बदलना ही चाहिए।
नहीं, ठीक है, वो उनका मत।
गाजीपुर बदल के कोई ऐतिहासिक नामकरण, जो पहले से हम लोगों की इच्छा है कि गाजीपुर का नाम बदल के कोई एक बढ़िया नाम जो शासन के द्वारा तय किया कर दिया जाए, वही हम लोग तय मानेंगे, लेकिन गाजीपुर का नाम बदलना चाहिए।
आ, आपका क्या नाम है?
हमारा नाम जी शशांक राय है।
शशांक, गाजीपुर का नाम आ, बदलने की बात चल रही है, आप युवा हो, आप क्या सोचते हो?
जी हमको तो लगता है कि अगर देखा जाए तो हमारी पहचान हमारे इतिहास से है, हमारे वही हमारा इतिहास ही इस गौरवशाली भारत का धरोहर है। और ये जो पीले वाले चचा हैं, ये पिछले चुनाव में लाल पीले हुए थे। इस चुनाव में नाम तो केवल बहाना है, हकीकत तो योगी के पास जाना है। इनका पार्टी बदलने का इतिहास पुराना रहा है, पहले भाजपा में, फिर सपा में, फिर भाजपा की ओर आगे बढ़ रहे हैं उसी विचार पर।
देखिए देखिए, ये युवा हैं गाजीपुर के, और आपको बता दें कि गाजीपुर को लहुरी काशी भी कहा जाता है। कारण क्या है कि 1330 से पहले गाजीपुर को लोग बताते हैं कि लहुरी Kashi या गाधीपुरी के नाम से जाना जाता था। गाधीपुरी उनको क्यों कहा जाता था ये मैं आपको बताऊंगा। एक हमारे साथ सज्जन खड़े हैं, इनसे बात करेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
अरुण श्रीवास्तव नाम है।
अरुण जी, गाजीपुर की नाम बदलने की बात हो रही है, क्या सहमत हैं?
जी सहमत हैं। इस पर जैसे अभी आपने कहा कि इसका नाम लहुरी Kashi भी है तो हम लोग बनारस Kashi के बगल में ही लहुरी Kashi इसको कहा जाता है। इसका नाम उत्तम होगा कि इसका नाम लहुरी Kashi के ही नाम से जाना जाए।
लहुरी Kashi के नाम से जाना जाए। और देखिए, आपको बताएं कि आपको बताएं कि गाधीपुरी इसको क्यों कहा जाता था, क्योंकि ये पूरा इलाका गाजीपुर का जो इलाका है गंगा के किनारे है और बहुत ही प्राचीन शहर है और ये विश्वामित्र के पिता राजा गाधि का क्षेत्र माना जाता था। हमारे साथ देखिए एक सज्जन खड़े हैं, आ, क्या नाम है सर?
ओम प्रकाश तिवारी।
तिवारी जी, आ, गाजीपुर का नाम बदलकर विश्वामित्र नगर या उनके नाम पर करने की मांग Om Prakash Rajbhar ने उठाई है, तो इससे आप कितने सहमत?
मैं Om Prakash Rajbhar जी के बातों पे नहीं जाना चाहता हूँ। मैं चूँकि आध्यात्मिक आध्यात्मिक आदमी हूँ, ये जिला भी बहुत आध्यात्मिक और ऋषियों मुनियों का जिला रहा है। आपने महाहर धाम में सुना होगा कि राजा दशरथ यहाँ तक शिकार करने आते थे। उसके पहले मैं बता दूं कि जब रावण के गुप्तचर बक्सर तक आ गए थे, वो जनकपुर जाना चाहते थे, तो वहाँ अनुष्ठान करते थे राजा गाध के जो पुत्र थे महर्षि विश्वामित्र जी, तो उसको वो खंडित कर दिया करते थे। लोक कल्याण, मानव कल्याण के लिए वो लोग यज्ञ किया करते थे, तो ये खंडित कर दिया करते थे। तब वो क्षुब्ध होकर आए राजा दशरथ के पास और वो कहे कि आप अपने दोनों पुत्रों को दे दीजिए, मैं लेके जाऊंगा ताकि हमारे यज्ञ की ये रक्षा कर सके। तब राजा दशरथ ने कहा कि मेरे बच्चे तो अभी बहुत छोटे हैं, लेकिन गुरु वशिष्ठ से आज्ञा लेकर वो दोनों लोगों को लेके जाते हैं और राम लक्ष्मण, प्रभु श्री राम लक्ष्मण लेके गए और बक्सर में ताड़का का उन्होंने वध किया।
मतलब आप किसकी बात कर रहे हैं, राम लक्ष्मण की?
अब वध करने के उपरांत वहाँ पर आज आज भी ताड़का का मंदिर बना हुआ है। तो उसके बाद ये लेके जनकपुर जाते हैं वो धनुष यज्ञ में, वहाँ भी रावण को जाना था, इसलिए वो गुप्तचर अपना लगा रखा था जनकपुर से। ये योगी जी ने भी पीली पीजी कॉलेज में बोला कि अयोध्या को तो निमंत्रण ही नहीं था, महर्षि विश्वामित्र ने ये दोनों शक्तियों को जोड़ने का काम किया। तो हम एक मकान बनाते हैं, उसमें अपने बाप दादा का नाम शारदा भवन, फलाना भवन लिखते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए कला के चित्र पर अगर किसी मुगल शासक का पृष्ठ पे बना दीजिए तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो गाजीपुर लाहौरी Kashi था, इसके पहले गाधी रा, राजा गाधी के नाम पर गांधीपुर कहा जाता था। 1330 में और 1820 में यह नया जिला बना। मंगल पांडे का नाम 1818 में, उसके बाद 1330 में तुगलक काल में एक जो गाजी अभी भाई साहब ने, गाजी ने आक्रमण किया, उसका जन्मदिन जब मना तो उसको खुश करने के लिए उसके सिपाह सालारों ने इसका नाम गाजीपुर घोषित कर दिया।
सैयद मसाद गाजी,
तो हमारे पूर्व में त्रेता युग से इसका नाम गाधीपुरी था। तो अगर इसका नाम फिर से विश्वामित्र के नाम पे रखा जाए, उन्हीं के वो पुत्र थे, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है, बहुत अच्छा काम है। और किसने क्या कहा, अभी योगी जी ने देखिए हॉस्पिटल का नाम महर्षि विश्वामित्र के नाम पे आम जनता के कहने पे उन्होंने रखा, ये बहुत ही मतलब स्वागत का विषय है।
क्या इसे इस क्या किसी इतिहास के साथ छेड़छाड़ मतलब जनता को भाएगी?
जी एकदम छेड़छाड़ नहीं भाईगी। ये तो जब अंग्रेज आए तो हमारे साहित्य को तोड़ मरोड़ के पेश किया। मुगल जिस काम को नहीं कर पाए उसको अंग्रेजों ने किया। उन्होंने हमारी पांडुलिपियों को गायब करके आज देखिए हर्बल का अपने यहाँ चला रहे हैं, पेटेंट कर लिए, और हम ये सब प्राचीन भारत का इतिहास रहा है।
तिवारी जी ने बताया कि राजा गाधी का ये क्षेत्र था और आपको बता दें कि विश्वामित्र राजा गाधी के पुत्र थे और ताड़का वध जो उन्होंने किया, बक्सर यहाँ से 50 किलोमीटर दूर है और कभी ये राजा गाधी की ही क्षेत्र में सारा इलाका आता था। देखिए हमारे साथ एक सज्जन और खड़े हैं। आ, क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम वेद प्रकाश सिंह है।
वेद
मैं पीजी कॉलेज गाजीपुर में कार्यरत हूँ।
वेद प्रकाश जी, गाजीपुर का नाम बदलने की बात चल रही है और इसको ये माना जा, ये कहा जा रहा है कि इसका जो आध्यात्मिक महत्व रहा है विश्वामित्र के काल से, उस नाम पर, विश्वामित्र के नाम पर इसको किया जाए, आपका क्या मानना है?
देखिए, हर आदमी का अलग अलग विचार था, लोगों ने अपनी अपनी बात को रखा। मेरा मानना है मैं राजभर जी की बात से सहमत हूँ और योगी जी को मान लेना चाहिए, लेकिन यह नामकरण तो एक विषय हुआ है। गाजीपुर में नंदगंज पर भी जो है, जिस तरह से आप पत्रकार बंधुओं से मैं आपसे अपील करता हूँ कि नंदगंज चीनी मिल पर भी बात होनी चाहिए, गाजीपुर में विश्वविद्यालय की भी चर्चा होनी चाहिए, आ, कताई मिल की भी बात होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा जो है ऑलरेडी विकास की भी बात होनी चाहिए।
विकास,
और अगर विश्वामित्र जी के बात, हाँ, अगर विश्वामित्र का नाम उन्होंने पत्र लिखा है तो मैं समझता हूँ कि उसको योगी जी को मान लेना चाहिए, मैं सहमत हूँ।
वेद प्रकाश जी सहमत हैं, कह रहे हैं कि नाम भी बदल दीजिए लेकिन विकास भी कीजिए। आपको बता दें कि मनोज सिन्हा जब थे तो पाँच साल में गाजीपुर में काफ़ी काम हुए हैं और वो परियोजनाएँ अभी चल भी रही हैं, लेकिन उद्योग धंधे, डिस्टिलरी, जिस चीनी मिल की बात की है वो अभी भी बंद है।
आ, क्या नाम है सर?
मनीष कुमार राय।
मनीष जी, नाम बदलने की बात चल रही है, गाजीपुर का नाम विश्वामित्र के नाम पर करने की बात चल रही है, कितने सहमत हैं?
वो महर्षि थे और बहुत सम्मानित महान पुरुष थे, लेकिन मैं इस सरकार से पूछना चाहता हूँ कि क्या अब यही विषय रह गया है कि हर जगह का नाम बदला जाए? मतलब किसी को न रोजगार है न व्यवस्था है, महंगाई इतने चरम सीमा पर है, इस पे कोई विचार विमर्श नहीं है।
आपकी राय में ये मांग Om Prakash Rajbhar की जायज है या नाजायज?
नाजायज है। काम उस पे ये होना चाहिए कि ये गाजीपुर कितना विकसित हो, कोई काम करे उस पे नहीं जाना है, लेकिन विकासशील होना चाहिए गाजीपुर, हर वर्ग को नौकरी मिले, रोजगार मिले, महंगाई कम हो। इस पे
मनीष का मनीष का कहना है कि रोजगार पे ध्यान पहले हो, नाम बदलने पे बाद में। आपका क्या नाम है?
हिमांशु श्रीवास्तव।
हिमांशु जी क्या करते हैं?
अध्यापक हैं।
हिम आ,
डिबेट ना।
नाम बदलने की बात चल रही है गाजीपुर के, सहमत हैं या असहमत हैं?
असहमत हैं। इसलिए असहमत है कि अभी आपने बताया कि Om Prakash Rajbhar जी ने पत्र लिखा। राजभर जी को पत्र लिखना चाहिए कि अभी दो दिन पहले सरकार ने 25 पैसे पर किलोमीटर रोडवेज का भाड़ा बढ़ाया है। यहाँ से बनारस एक सौ तीन रुपये से एक सौ तेईस रुपये हो गया, मऊ का उनचास रुपये से इकसठ रुपये भाड़ा हो गया। महंगाई को चेक करें। गाजीपुर में जो हमारे बगल के मित्र ने बताया कि जो मिल बंद है ना, चीनी मिल बंद है, कताई मिल बंद है, उसको खोलें, लोगों को एम्प्लॉयमेंट दें, उससे देश का और ज़िले का, प्रदेश का भला होगा। ये प्रोपोगंडा जो राजभर जी ने शुरू किया है वो इसलिए किया कि वो, वो राजनीतिक महत्वाकांक्षा उनके साथ जुड़ी हुई है। कभी वो कांग्रेस में रहते रहे, उनसे गठबंधन करते रहे, कभी सपा से। वो इस बार योगी को खुश करने के लिए ऐसा कर रहे हैं।
राजभर जी योगी को खुश करना चाहते हैं, ऐसा मानना है, लेकिन लोग ये मानते हैं कि नाम बदलने से अच्छा है कि विकास कार्यों में सरकार ध्यान दे। आ, क्या नाम है सर आपका?
प्रदीप देव सिंह।
आ, प्रदीप देव जी, आ, क्या करते हैं आप?
नहीं, प्रोफेशनली तो मैं यहाँ एडवोकेट हूँ गाजीपुर में।
हाँ, देखिए वकील साहब मिल गए। वकील साहब, वकील साहब पीछे आपके नाम लिखा हुआ है गाजीपुर सिटी, तो इसका नाम बदलने की बात चल रही है, विश्वामित्र नगर करने की बात चल रही है, और Om Prakash Rajbhar ने एक पत्र लिखा है कि इसका आध्यात्मिक महत्व गाजीपुर का जो पुराना था उसको देखते हुए इसका नाम विश्वामित्र नगर कर देना चाहिए। कितने सहमत हैं?
नहीं, देखिए, ये शहरों का नाम वाम बदलना <clears throat> या यहाँ के पॉलिटिक्स में हिंदुस्तान के, ये हमको लगता है कि बहुत अरसे से चला रहा है। यहाँ कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री थी मायावती जी तो हमको लगता है कि वो भी उस समय में कुछ शहरों का शहरों का तो नाम नहीं बदली थी, लेकिन कुछ नए ज़िले बना करके पर्टिकुलर जिन लोगों को अपना आइडियल वो मानती थी, उनके नाम पे वो शहर रख दी। जैसे बगल में एक संत रविदास नगर बना हुआ है या संत कबीर नगर है या गौतम बुद्ध नगर है, कौशाम्बी वगैरह, इस तरह के ज़िले बनाई वो। देखिए, मेरा ये मानना है ना कि पॉलिटिक्स जो होती है वो सीधे सीधे कहा जाता है कि एक थियरी ऑफ एक्सक्लूजन और एक थियरी ऑफ इंक्लूजन, दो बातें होती हैं कि अगर आप सबको समाहित करके चलते हैं तो हमें लगता है कि शायद आपकी स्थिति कुछ और होगी, और अगर आपके लक्ष्य यह है कि नहीं मैं मिनिमाइज करके सौ में मिनिमम नंबर ला करके और मैं जो अलग अलग फ्रैक्चर्ड लोग हैं उसमें ऊपर चढ़ के मैं दिखाऊं कि नहीं मैं मेजॉरिटी में हूं, तो ये शायद अच्छी बात नहीं है। और ये थियरी ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन हमको लगता है कि ये
मतलब आप ये कह रहे हैं कि ये राजनीति का हिस्सा है।
ये हाँ कहीं ना कहीं से ये एक जैसे कहा जाना कि नाम बदलने की प्रक्रिया पर्टिकुलर जैसे हर देशों में मिलता है, यहाँ भी आया तो यहाँ आया नाम बदला, इलाहाबाद का नाम बदल दिया गया प्रयागराज, लेकिन उसी प्रयागराज में इलाहाबाद हाई कोर्ट का नाम आज भी इलाहाबाद हाई कोर्ट पड़ा हुआ है। कहने का मतलब ये है कि ये आपको एक सिंबल बना करके और लोगों को जोड़ा जाता है कि इतने लोग हमारे साथ आएंगे। तो मैं कहा ना एक बात कि जो थियरी ऑफ इंक्लूजन और थियरी ऑफ एक्सक्लूजन की है, तो उसमें होता है कि कुछ लोग जो आपके सर्किल से बाहर हैं वो इस पे इकट्ठे होकर के आपके साथ आ सकते हैं, लेकिन हमको लगता है कि समाज के एक बड़े वर्ग को आप बाहर भी करेंगे। इसके एक बात एक बात इससे और मैं कहना चाहूँगा, ये मैं जो कहा हूँ थियरी ऑफ इंक्लूजन की, जैसे अगर आप देखिएगा हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में जब गांधी थे तो गांधी कोई भी मूवमेंट चलाते थे तो वो हमेशा ऐसा सब्जेक्ट निकालते थे कि जिस पे वो पूरे हिंदुस्तान के जो नागरिक थे उससे जुड़ जाते थे।
आप इसे
उसमें ये नहीं था कि ये क्रिश्चियन है, ये मोहम्मडन है, ये हिंदू है या क्या है क्या है। जैसे साल्ट मूवमेंट उन्होंने शुरू किया तो साल्ट के लिए कोई नहीं कह सकता कि नहीं साहब ये
sir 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 हम लोग विषयांतर हो रहे हैं।
नहीं, विषयांतर नहीं, मैं मैं केवल इस बात के लिए आपको बता रहा हूँ कि इस बात को थोड़ा आप गौर करिए कि यह एक सब्जेक्ट बीच में पब्लिक के डाल दिया गया।
नहीं, सुने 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 सर, सुने सुने। जी जी।
नाम बदलना मेरा मानना है कि केवल एनर्जी, आपकी इफिशियंसी और आपका विज़न, तीनों को डाइवर्ट करेगा। नाम कुछ भी आप रख लीजिए।
नाम
ऐतिहासिक महत्व अगर दौर बदले तो नाम बदले, अपने अपने हिसाब से लोगों ने नाम बदले, लेकिन अगर पौराणिक महत्व की बात उन्होंने अपने पत्र में लिखी है तो उसको आप कितना सही और कितना गलत मानते हैं?
नहीं, एक बात आपने कहा ना अपने सवाल में आपने उठा दिया कि अपने अपने हिसाब से लोगों ने नाम बदल, आप अपने अपने हिसाब से जो भी उनका दौर था, तो मुझे लगता है कि ये उचित नहीं होता है।
दौर में।
अगर कोई कंटिन्यूअस अगर आप काम करते हैं ना और सबको ले के चलते हैं तो हमें लगता है कि उसकी स्थिति कुछ और होती है। विश्वामित्र जी भी हमारे आइडियल रहे हैं, पौहारी बाबा भी हमारे आइडियल रहे हैं। तमाम गाजीपुर में ऐसे ऐसे संत हैं जिनको मैंने अब नाम गिनाया जाए तो हमको लगता है कि शायद एक पूरा पैरा का गाजीपुर सिटी का नाम रखना पड़ जाएगा।
नहीं, इसको ये माना जाता है कि राजा गाधि की नगरी थी और कभी विश्वामित्र के पिता के नाम से ये नगरी थी, तो उस ऐतिहासिक महत्व को आप किस तरह से देखते हैं?
अब अगर आपको ये लगता है कि नहीं ये किसी के नाम से, क्योंकि आप तो भाई सुने होंगे नहीं कि अरे नाम वाम में नहीं सुने आप ना, नाम वाम में क्या रखा है।
नहीं, मैं आपसे नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जैसे
गुड़गांव अपने आईटी सेक्टर का जो भी उसका है, गुड़गांव हुआ, हैदराबाद हुआ, बेंगलोर हुआ, वो अपने काम की वजह से पहचाने जाते ऐसा नहीं है, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि आपकी आइडेंटिटी आपके काम से होती है।
नहीं, मैं गाजीपुर पे हम लोग आए,
नाम वगैरह तो एक समय के बाद ख़त्म हो जाता है, नाम वाम ऐसा नहीं है। अब आपका काम क्या है?
आप इसे उचित मानते हैं या अनुचित?
नहीं, ये तो नाम बदलना ठीक है, कोई बहुत ऐसा नहीं है। आप चाहे उसको अगर शासन अगर ये चाहता है कि नहीं ये नाम बदलना चाहिए, पब्लिक की ये मंशा है, तो लोग अपने आइडियलिस्टिक से जुड़ते हैं। लेकिन अगर एक कोई बच्चा पता चला कि धीरे धीरे पैदा हुआ, सौ साल की उसकी लाइफ है, और उसको आप पच्चीस साल बाद उसका नाम कहें कि इसका नाम रमेश से सुरेश हो जाएगा, तो लगता है कि पच्चीस साल तक उसके जो लोग साथ रहे हैं उनको सुरेश कहने में दिक्कत होगी। तो एक आइडेंटिटी आपकी है गाजीपुर से। जैसे देखिए बगल में मुगल सराय दीनदयाल उपाध्याय नाम रख दिया गया, तो अभी आम लोगों को दिक्कत आती है।
वकील साहब का कहना है कि जो जो जैसे था वैसे अगर रहे तो कोई बुरी बात नहीं है। आ, कुछ लोग कुछ लोग हमारे साथ और हैं।
गाजीपुर का नाम बदल दिया जाए, गाजीपुर का नाम बदलना चाहिए।
देखिए एक युवा है हमारे साथ, क्या नाम है आपका?
हर्षित सिंह।
हर्षित। आ, हर्षित क्या करते हो?
जी, मैं भारतीय जनता युवा मोर्चा का पदाधिकारी हूँ गाजीपुर का।
ओ, देखिए भारतीय जनता युवा मोर्चा के पदाधिकारी हैं, और इसके अलावा क्या करते हो?
जी, मैं कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ।
अच्छा अच्छा, रोज रोजगार। आ, नाम बदलने की बात ओम प्रकाश राजभर ने की है, तो उसको आप किस तरह से देख रहे हैं?
जी। हम उसको मानते हैं कि काफ़ी हद तक उचित है, क्योंकि अगर इतिहास में अगर हम अगर कोई अपराध हुआ है तो उस अपराध को ख़त्म करके और हमारे जो पूर्वजों के नाम थे उस आधार पर अगर नाम नाम को गाजीपुर का रख दिया जाए तो उस, उस बात में कोई बुराई नहीं है। और योगी जी ने पहले ही मेडिकल कॉलेज का नाम महर्षि विश्वामित्र जी के नाम पर रख दिया है और आगे जो उनकी मांग है उस पर भी निश्चित रूप से विचार करेंगे वो।
देखिए हमारे साथ एक
और और एक विषय और है कि जैसे कई लोग यहाँ कह रहे थे कि नाम में कुछ नहीं रखा है, बहुत कुछ रखा है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। सपोज करिए कि ये कुछ हिंदी से मिलता जुलता नाम है गा, गाजीपुर, तो हम लोग इसको एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। सोचिए अगर 200 साल तक विदेशी विदेशी हमारे मुल्क पर राज किए, अगर वो सेंट थॉमस नगर रख देते, एल एलिजाबेथ एलिजाबेथपुर रख देते, तो हमको कैसा लगता, बदलना ही ना पड़ता। तो वैसे ही जो हमारे जो इस्लामिक कंट्रियाँ थी वो आके राज की हैं और अपना ज़बरदस्ती नाम रखी, तो नाम निश्चित रूप से बदलना चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ गाजीपुर का नहीं, हर एक एक जगह का हमारे इतिहास के नाम पर नाम नाम रखना चाहिए।
अब घर तो।
देखिए हमारे साथ एक सज्जन और हैं। इधर आओ भाई, इधर आओ। आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दीपक सिंह है।
दीपक, क्या करते हैं आप?
मैं इंजीनियर हूँ।
अच्छा दीपक, नाम बदलने की बात हो रही है गाजीपुर की, आप गाजीपुर के रहने वाले हैं, तो आप इससे सहमत हैं या असहमत?
हाँ गाजीपुर का रहने वाला हूँ। मतलब गाजीपुर का नाम रीनेम कर देना चाहिए।
जी, विश्वामित्र के नाम से उठ, रखने की बात हो रही है,
हाँ मेरे ख्याल से गाजीपुर का नाम रीनेम कर देना चाहिए। अब कारण ये है कि पहले के लोग जैसे कि हमारी इस्लामिक आते हैं अपना राज किए अपने नाम गाजी गाजी जो जो एक मुग़ल शासक था इतना लूटपाट किया अपने नाम पर इसको बदल बहुत पहले ही बदल देना चाहिए इस पर सरकार को।
कारण?
अच्छा नाम है विश्वामित्र जी के नाम पर है और किसी राजा के नाम से होता और और अच्छा रहता।
लहुरी काशी कहा ही जाता है।
दौर बदले, जो लोग राज करते थे उन्होंने अपने हिसाब से नाम बदले।
माँ गंगा निवास कर।
एक बार फिर गाजीपुर का नाम Om Prakash Rajbhar के जरिए विधानसभा में बदलने की मांग उठ रही है। आपको बता दें कि गाजीपुर 1330 से पहले गाधीपुरी के नाम से प्रचलित था, ऐसा किताबों और विद्वानों का कहना है। लेकिन 1330 में जब मोहम्मद बिन तुगलक वाला एरा था, उस वक्त सैयद सलार, सैयद मस, मसाद गाजी के नाम से एक से मोहम्मद बिन तुगलक के सिपा सलार आए और उन्होंने यहाँ पे एक जगह है गौसपुर, वहाँ राजा मानधाता थे, उनको हरा कर और इस जगह को इस्टेब्लिश किया और इसका नाम पड़ा गाजीपुर। और 1800 ईस्वी में, 1818 में बताते हैं कि ब्रिटिश पीरियड में गाजीपुर ज़िले का गठन हुआ, जिसमें बक्सर, बलिया, मऊ, आजमगढ़ का कुछ हिस्सा और बनारस ये जौनपुर का हिस्सा पूरा लेके ये एक ज़िला बना। और उसी में, उसी दौरान ये जौनपुर भी बना एक ज़िला अलग और गाजीपुर भी एक ज़िला बना। और आपको मालूम होगा कि बलिया यहाँ कभी तहसील हुआ करती थी, वो 1890 में यहाँ से अलग हुई। तो गाजीपुर का अगर ऐतिहासिक महत्व देखें तो काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका नाम महर्षि विश्वामित्र से जोड़ कर रखने की बात उठी है। तो देखते हैं कि गाजीपुर का ये नाम बदल पाता है या नहीं बदल पाता है। लेकिन यहाँ जनता की राय आपने देखी, लोगों की विभिन्न राय थी और कुछ का मानना था कि नाम बदलना चाहिए, कुछ का मानना था कि नाम में क्या रखा है, विकास होना चाहिए। विनय कुमार सिंह, गाजीपुर से UP Tak के लिए।